अपनी अपनी सोच का फर्क होता है समस्या आपको कमजोर नहीं बल्कि मजबूत करने के लिए आती हैं इसलिए समस्या से डड़े नहीं इसका डट कर सामना करें नमस्कार बोलते तारे आप देख रहे हैं आपके साथ मैं हूँ सुना लिठाकुर राशिफल के जरिया आपके आने वाले भविश में क्या होने वाला है ये जान सकते हैं राशिफल के शुरुआत करेंगे और आज आपको लग की नमबर और कलर भी बताएंगे उसके पहले क्या आपको पता है कि अगर आपका गुरु खराब हो तो महिला हो या पुरुष उनके साथ कई काम होते होते रुख जाते हैं आपको पहले बताती हूँ जिन लोगों का गुरु ग्रह कमजोर होता है उनको गुरुवार का व्रत करना चाहिए वहीं जिनका गुरु कमजोर होता है उन्हें हर रोज भोजन में चने के बेसन घी का जरूर सेवन करना चाहिए माता पिता गुरु और बुजुरु का सम्मान करना चाहिए इससे भी गुरु ग्रह मजबूत होता है साथी पीपल के पेर की पूजा करने से भी गुरु ग्रह में आपको काफी फर्क दिखेगा आपका गुरु ग्रह अच्छा हो जाएगा और चली अब राशी फल का रुख करते हैं और शुरुआत मेश राशी से करते हैं नई नौकडी की तलाश में हैं तो आज आपको कुछ ओफर तो आ सकते हैं लेकिन आप उनमें कम रूची लेंगे आपका ध्यान किसी ऐसे अफसर की तलास में रहेगा जिससे मिलने में शायत थोड़ी देरी लगे चली आपका लखी नमबर और कलर आपको बता देती हूँ आपका लखी नमबर 6 है लखी कलर आपका हरा है और आप बात करेंगे व्रिश राशी की व्यपार करते हैं तो आज कुछ घाटा तो होगा लेकि समझदारी से काम लेंगे तो वही लाव भी बदल जाएंगे इसलिए सजक रहें और सोच समझ कर ही कोई निर्ने ले चलिए व्रिश राशी वाले जातकों का लखी नमबर आ कलर जान लेते हैं आपका लखी नमबर 9 है लखी कलर आपका श्वेथ है और व्रिश के बाद बात करेंगे मिथुन राशी की नए शत्रू बन सकते हैं जो आपका अहित करने का सोचेंगे ऐसे में किसी के साथ ऐसी बात साझाना करे जो बाद में आपके लिए ही मुसीबत बन जाए मिथुन राशी वाले जातकों का लखी नमबर साथ है लखी कलर सलेटी है और मिथुन के बाद बात करेंगे करक राशी की परिवार में ही किसी के प्रतिया आकर्षन आएगा और आप उनके लिए कुछ नया करने का प्रयास करेंगे जिससे रिष्टों में मजबूती आएगी करक राशी वाले जातकों का लखी नमबर दो है लखी कलर केसरी है और अब बात करेंगे सिंग राशी की आज के दिन कुछ नया करने का विचार मन में आएगा और आप उसमें सफल भी होंगे अपनी माता के स्वास्त का विशेश ठ्यान रखे सिंग राशी वाले जातकों का लखी नमबर अ कलर जान लेते हैं आपका लखी नमबर तीन है लखी कलर आपका नीला है सिंग के बाद बात करेंगे कन्या राशी की उच्छ शिक्षा ग्रहन कर रहे चात्रों का मन आज के दिन पढ़ाई में कम और अन्य कामों में ज़्यादा लगेगा आप जादातर अपनी रूची के कारेंगे जिसमें आपको अपने भाई बहनों का भी साथ मिलेगा कन्या राशी वाले जातकों का लखी नमबर पाँच है लखी कलर उनका पीला है और अब कन्या के बाद बात करेंगे तुला राशी की दिन की शुरुवात अच्छी रहेगी लेकिन दोपहर में किसी बात को लेकर मन परिशान रहेगा घर में किसी के साथ कुछ शेयर करने का मन करेगा लेकिन कर नहीं पाएंगे तुला राशी वाले जातकों का लखी नमबर एक है लखी कलर कुला भी है और अब बात करेंगे व्रिश्चक राशी की मैनेजमेंट की पढ़ाई कर रहे हैं तो आज आपके लिए कुछ अच्छे जॉब आफर आएंगे इसलिए किसी भी आफसर को हाथ से न जाने दे और उस पर अच्छे से सोच समझ कर कोई निडने ले प्रिश्चक राशी वाले जातकों का लखी नमबर आठ है लखी कलर उनका भूरा है और अब बात करेंगे धनू राशी की विवा की प्रतिक्षा कर रहे हैं तो मन में उदासी का भाव आएगा किसी के प्रति शत्रु भाव भी रख सकते हैं परिवार में किसी बात को लेकर अन्बन हो सकती है और अब चलिए धनू राशी वाले जातकों का लखी नमबर आठ कलर आपको बता देती हूँ आपका लखी नमबर तीन है लखी कलर आपका ग्रे है और अब बात करेंगे मकर राशी की अपने स्वास का विशेश ध्यान रखे शाम के समय पेट में दर्द की शिकायत रह सकती है इसलिए बाहर का खाना ना खाए और घर का बना पॉस्टिक भोजन ही ग्रहन करे मकर राशी वाले जातकों का लखी नमबर 7 है लखी कलर महरून है और अब बात करेंगे कुमराशी की शादी को एक वर्ष का कम समय हुआ है तो आज आप दोनों के बीच किसी बात को लेकर प्रसनता रहेगी और रिष्टों में मजबूती आएगी कुमराशी वाले जातकों का लखी नमबर अकलर जान लेते हैं आपका लखी नमबर 4 है लखी कलर आस्मानी है और अब बात करेंगे अंतिम राशी मीन की कॉलिज के चातरों की आज अपने किसी सहपाठी के साथ नोग जोग हो सकती है लेकिन समय रहते विसुलत जाएगी घर में किसी बात को लेकर तनाव रहेगा मीन राशी वाले जातकों का लखी नमबर 2 है लखी कलर संत्री है बोलते दारे में फिलाल इतना ही नमस्कार